एक बार एक व्यापारी को व्यापार में काफ़ी नुकसान हुआ, जिसके बाद उसने विदेश जाने की सोची, लेकिन विदेश जाने के लिए उसके पास पर्याप्त धन नहीं था। ऐसे में उसने अपने लोहे के तराजू को एक महाजन के पास गिरवी रखवा दिया और बदले में उससे काफ़ी सारे पैसे ले लिए। विदेश से लौट आने के बाद जब व्यापारी महाजन के पास अपना लोहे का तराजू वापस लेने पहुंचा तो महाजन ने उसे यह कहकर लौटा दिया कि तुम्हारे लोहे के तराजू को चूहे ने कुतर दिया है। जिसके बाद व्यापारी को यह समझ आ गया कि महाजन अब उसे उसका लोहे का तराजू वापस नहीं करेगा। उसके बाद व्यापारी को एक युक्ति सूझी। उसने महाजन के बेटे को अपने साथ नदी पर स्नान के लिए ले जाने की बात कही, जिस पर महाजन ने अपने बेटे को व्यापारी के साथ स्नान पर भेज दिया। शाम को जब व्यापारी नदी से वापस आया तो महाजन ने उससे पूछा कि मेरा बेटा कहाँ है। तब व्यापारी ने उत्तर दिया कि तुम्हारे बेटे को चील उड़ा कर ले गई है। व्यापारी की बात सुनते ही महाजन को गुस्सा आ गया और उसने कहा, अरे क्या इतने बड़े बच्चे को चील उड़ा कर ले जा सकती है? जिसके बाद व्यापारी ने महाजन को जवाब देते हुए कहा कि जैसे इतने बड़े बच्चे को चील उड़ाकर नहीं ले जा सकती है, ठीक वैसे ही मेरे लोहे के तराजू को चूहा भी नहीं कुतर सकता है। जिसके बाद महाजन को अपनी गलती पर पछतावा हुआ और उसने उसे उसका लोहे का तराजू वापस कर दिया। उसके बाद व्यापारी ने भी महाजन को उसका बेटा लौटा दिया और महाजन ने व्यापारी से अपने किए पर माफ़ी मांग ली। शिक्षा। इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हम जैसा व्यवहार दूसरों के साथ करेंगे वैसा ही व्यवहार हमारे साथ होगा। इसलिए यदि हम अपना भला चाहते हैं तो हमें दूसरों के साथ भी वैसा ही करना होगा।